दिन भर की सभी बड़ी खबरों के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले।
हेलो दोस्तों, मोदी सरकार के तरफ से आ रही है हमारे किसान भाइयों के लिए बड़ी खबर। अगर आप भी किसान हैं तो इस खबर को जरूर देखें। ये खबर आपके लिए है जरूरी, क्योंकि अब मोदी सरकार करेगी किसानों को मदद। अब किसानों की आमदनी की होगी गारंटी। जी हाँ दोस्तों, आइए जान लेते हैं इस खबर को विस्तार से। मोदी सरकार इस तरह खत्म करेगी अब किसानों की सबसे बड़ी टेंशन, इनकम की हो जाएगी गारंटी। दिसंबर दो हज़ार अठारह में आगरा के नंगला नाथू गाँव निवासी आलू उत्पादक किसान प्रदीप शर्मा का दर्द सोशल मीडिया पर छाया हुआ था और वो दर्द उन्नीस टन आलू बेचने के बाद चार सौ नब्बे रुपए की बचत का था। आगरा से फर्रुखाबाद तक आलू किसानों की कमोबेश यही दशा है। कई बार तो दाम इतना गिर जाता है कि वे कोल्ड स्टोर से आलू निकालते तक नहीं। ये परेशानी सिर्फ आलू किसानों तक ही सीमित नहीं है, प्याज और टमाटर उगाने वाले किसानों का ये दर्द किसी से छिपा नहीं है। लेकिन अब मोदी सरकार ने किसानों को इस हालत से बचाने के लिए रास्ता निकाल लिया है और उस रास्ते पर अगर सभी राज्य चल पड़े, किसानों को दाम मिलने से संबंधित जोखिम अब जीरो हो जाएगा। इसके लिए सरकार ने Contract farming एक्ट दो हज़ार अठारह बनाया है। निजी कंपनियां बुआई के समय ही किसानों से एग्रीमेंट कर लेंगी कि वह फसल किस रेट पर लेंगे। रेट पहले से ही तय हो जाएगा और ऐसे में किसान फायदा देखकर दाम बताएगा। कांट्रैक्ट करने वाली कंपनी को उसी रेट पर फसल खरीदना पड़ेगा जितने दाम पर कांट्रैक्ट हुआ है और उतना तो किसान को मिलेगा ही। अगर दाम बहुत कम रेट पर तय हुआ और फसल पैदा होने के बाद बाजार में उसके रेट काफी तेजी आ गई है तो उस हालात में जो विवाद पैदा होगा उसके निपटारे के लिए भी सरकार ने प्रावधान किया है। मीडिया से बातचीत में फार्मर्स इनकम डबलिंग कमेटी के चेयरमैन डॉक्टर अशोक दलवाई ने कहा है कि खेती किसानी में जोखिम ही जोखिम है। किसान हमेशा इस चिंता में घिरा रहता है कि वो वो जो फसल उगा रहा है उसका उचित दाम मिलेगा या नहीं। Contract farming एक्ट इस जोखिम को जीरो कर देता है और इसीलिए जल्द से जल्द सभी राज्यों को इसे लागू कर देना चाहिए। इसमें किसानों के हितों का पूरा ध्यान रखा गया है। सरकार उनके साथ खड़ी है। नए केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और राज्य मंत्री कैलाश चौधरी ने अधिकारियों के साथ इस एक्ट पर समीक्षा की बैठक की है ताकि किसानों को फायदा मिल सके और ये एक्ट किसानों की आय बढ़ाने का बड़ा माध्यम हो सकता है, क्योंकि किसान अपनी किसी फसल से मिलने वाली रकम को लेकर निश्चित होगा। कॉन्ट्रैक्ट खेती में किसान के साथ करार करने वाली निजी कंपनी या व्यक्ति के अलावा सरकारी पक्ष भी मौजूद होगा जो कृषक के हित का ख्याल भी रखेगा। इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर जरूर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। धन्यवाद।